Hello everyone, welcome to let's revise it. स्वागत है आपके अपने YouTube channel let's revise it में। तो गाइज, magadh university और साथ ही साथ जो भी अन्य यूनिवर्सिटीज़ हैं बिहार के, उनसे रिलेटेड एक न्यूज़ निकल कर आई है। प्रभात खबर की ये न्यूज़ है कि विश्वविद्यालय के सत्र नियमित करने को लेकर सीएम लेंगे बैठक। अब क्या है ये न्यूज़, पूरा डिटेल में जानेंगे। साथ ही साथ magadh university का जो pending result है उसके बारे में भी अपडेट मैं इस वीडियो में आपको दूंगा, तो वीडियो अंत तक देखिएगा। देखिए, विश्वविद्यालय के जो सत्र आपके जो लेट चल रहे हैं, इसको लेकर बिहार के मुख्यमंत्री nitishkumar ने एक मीटिंग बुलाई है। ये मीटिंग समाधान यात्रा खत्म होने के जस्ट बाद बुलाई है। इसके लिए बाकायदा सीएमओ ने सभी प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों के कुलपतियों से कहा है कि वो अपने अपने विश्वविद्यालय के ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, पीएचडी इन सभी के परीक्षा से लेकर रिजल्ट तक सारा जानकारी शेयर करने को बोला गया है। ठीक है, इस क्रम में आपका जो ललित नारायण विश्वविद्यालय है, पूर्णिया विश्वविद्यालय, केएसडीएस विश्वविद्यालय और मगध विश्वविद्यालय ने अपनी जानकारी साझा कर दी है। तो यानी magadh university का सेशन आप समझ सकते हैं कि अब आपका सुचारू रूप से चल रहा है, सही से चल रहा है। लिहाजा उच्च शिक्षा निदेशक रेखा कुमारी ने इस संदर्भ में जानकारी न देने वाले सभी विश्वविद्यालयों को तत्काल जानकारी मुहैया कराने के लिए कहा है। शिक्षा निदेशक रेखा कुमारी जी ने आदेश जारी किया है कि जो भी यूनिवर्सिटी ने अभी तक रिजल्ट और आपका सेशन को लेकर जानकारी नहीं दी है, वो जल्द से जल्द आप जानकारी साझा करें। तो आप देख सकते हैं जो आपका जो शिक्षा विभाग है ये काफ़ी एक्टिव है। ऑलरेडी गवर्नर साहब का नोटिस भी आ चुका था कि जो भी सेशन है वो सही से होने चाहिए, सेशन लेट नहीं होना चाहिए। आप देख भी सकते हैं magadh university का जो भी सेशन है, एग्ज़ाम टाइम है, वो सारा आउट हो चुका है। एग्ज़ाम उसी समय होगा, ये कंफर्म है, डेट एक्सटेंड नहीं होगा। आपका जो भी फॉर्म है वो भी ऑलमोस्ट भरा जा चुका है। हाँ, एक इशू है बिहार में जो है magadh university का रिजल्ट अभी तक पेंडिंग हो रहा है। रोज़ साइट क्रैश रहता है, अभी भी लगभग साढ़े बारह बज रहे हैं, वेबसाइट जो है वो पूरी तरह से क्रैश्ड है। कल भी क्रैश्ड था, रात में भी कोई रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ, केवल टैब अपडेट हुआ था कि pending result जो भी बीएससी बीकॉम के हैं उनका बस टैब अपडेट हुआ है, रिजल्ट किसी का शो नहीं हो रहा है। तो हम magadh university से ये आग्रह करते हैं, हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि प्लीज़ आप बच्चों की इस परेशानी समझिए। ऑलरेडी बच्चे काफ़ी परेशान हैं, रिजल्ट ना आने के कारण कई बच्चों को ये लग रहा है कि वो फेल हैं। तो प्लीज़ जल्द से जल्द रिजल्ट जारी कीजिए ताकि जो बिहार की छात्राएं हैं, खासकर उनको जो स्कॉलरशिप का फ़ायदा नहीं मिल पा रहा है, फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, वो अपना फॉर्म भर पाएँ। तो हम फिर से आग्रह करते हैं, कृपया जल्द से जल्द रिजल्ट जारी करें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye.